यूनिवर्स कितना बड़ा है 21st century के इस modern time में भी क्या हम जान पाए है कि यूनिवर्स असल में कितना बड़ा है और ये खतम कहाँ पे होता है अगर आपसे पूछा जाए कि ये football या आपका घर कितना बड़ा है वो तो आप आसानी से measurement के जरिये बता सकते हूँ लेकिन जब ब हमारी धर्ती और आप जीजबी चीज़ को अपने surrounding देख रहे हो वो यहाँ पे ही exist करता है calculation से ये पता चला है कि हमारी धर्ती equator पे 24,901 mile या 40,075 km जितना लिंद है तो इससे आप imagine कर सकते हो कि ये distance एक normal human being को travel करने में कितना ज्यादा time लगेगा लेकिन जो धर्ती हमारे ल crystal satellite moon से normal आखों से देखने में चांध में सबसे बड़ा और धर्ती के सबसे नजदिक लग सकता है लेकिन reality में चांध हम से 384,000 km दूर है अगर imagine किया जाए तो इस gap में 30 और प्रिथ्वी आराम से फीट हो जाएगा अगर 100 km पर आवर के रफ्तार से धर्ती से moon के और travel किया ज पहुचने में 160 दिन जितना समय लग जाएगा इस दुनिया की आबादी 7.6 billion जितना है और उन में से सिर्फ 12 ऐसे लोग थे जो यहां तक पहुच पाए है चांध से हमारी धर्ती कुछ इस तरह दिखता है लेकिन अगर यही धर्ती आप मार्स या मंगल ग्रह से देखते हो तो ये एक डॉट जितना ही दिखाई देगा मार्स की दूरी हमारी धर्ती से on an average 225 million km तक का है ये distance इतना है कि लाइट को भी यहां तक पहुचने में 20 मिनिट समय लग जाएगा जिसका मतलब मार्स से धर्ती तक instant communication कर पाना impossible है इंसान दुआरा बनाया गया spacecraft Voyager 1 space probe जो यून एक astronomical unit धर्ती से सूरज के distance का equal है जिसका मतलब Voyager 1 धर्ती और सूरज के आपसे distance से 141 गुना ज्यादा दूर है अपने इस लंबे सफर में Voyager 1 ने पीछे मुटते हुए ये तजवीर निकाली जो देखने में उतना interesting नहीं लगता लेकिन यहां जो ये सफेद रंग का dot दिखा ये वही जगा है जहां पर आप मैं और हम सभी ने जनम लिया है और यही अपनी जिन्दगी गुजारी है लेकिन इस तजबीर में ये dot देखके ऐसा बिलकुल नहीं लगता Voyager 1 आज के टाइम पे 17 किलोमेटर पर सेगंड के रपतार से स्पेस में ट्रेवल कर रहा है सुनने में ये स्पीड काफी ज्यादा लग सकता है लेकिन अगर इसी स्पीड से Voyager 1 स्पेस में ट्रेवल करता रहा तो आने वाले 33 साल में भी ये हमारे galaxy Milky Way को क्रॉस नहीं कर पाए एक लाइट एर मतलब लाइट धर्ती के एक साल जितना समय में जितनी दूरी तै करता है सुरज के बाद हमारी धर्ती से सबसे नियरे स्टार प्रॉक्सिमा सेंटॉरी जो धर्ती से 4.24 लाइट एर्स दूर है वहां तक Voyager 1 स्पेस क्रैप्ट को प्रेजेंट स्पीड से एक रेती के दाने जितना है हमारी गैलेक्सी एक कोने से दूसरे कोने तक लगवक 10,000 लाइट एर्स तक फैला हुआ है और यहां 10,000 करोर प्लैनेट्स और स्टार्स है अब आपको लग सकता है कि फिर तो ये यूनिवर्स बहुत बढ़ा है लेकिन रुकिये एंटार यूनि यानि एक करो लाइट एर्स जितनी है और अगर इसे वी जूम आउट किया जाए तो हमें मिलता है वर्गो सुपर क्लस्टर जिसके अंदर लोकल गूप अफ गैलेक्सी सिर्फ एक छोटा सा पोर्शन है यहां पर एटलिस्ट एक सो से ज्यादा लोकल ग्रूप अफ गैलेक् जितना ही है यहां दूरी एक कोने से दूसरे कोने की 52 करो लाइट एर्स तक का है और अगर इसे वी जूम आउट किया जाए तो लैनिक्या सूपर क्लस्टर वी एक छोटा सा भाग है उस इससे का जिसे हम अब्जर्वेबल यूनिवर्स कहते है लेकिन इसका ये मतलब नहीं बनता कि यही तक पूरा यूनिवर्स सिमित है ये सिर्फ इतनी दूरी है जहां तक इंसान डिसकोवर कर चुका है और ये जरूर हो सकता है कि पूरा यूनिवर्स इससे वी कई हजार लाखो गुना बढ़ा हो और हमें ये बात नहीं भूलना चाहिए कि इस अब्जर्वेब चीजों के बारे में बताया गया है वो सिर्फ और सिर्फ ऑप्जर्वेबल यूनिवर्स से जुरा है तो अब एक सवाल उठ सकता है कि क्या ऑप्जर्वेबल यूनिवर्स ये एक कम्प्लीट यूनिवर्स है असल में यूनिवर्स दो पार्ट्स में डिवाइड है एक है अ गंवी टावर उढ़े दुनिया का सेंटर नहीं हो सकता वो दुनिया के एक छोटे से sigue का सेंटर है वो हिस्सा जिसे उसตार पर बैठा हुआ इंसान देख सकता है वो उसके लिए अफज़र्वेविर्श है और जो भी हिस्सा वो पूरा यूनिवर्स अप्जर्वेल और नौन आफ्जर्वेल उनिवर्स को मिला कर अबनता है। I hope इस example से आपको अप्जर्विब और धी नौन अप्जर्वेल उनिवर्स का preference स उमझ आ güzel ऊहँगा । दूसरी तरफ कोस्मिग इंफ्लेशन फियोरी की हिसाब से hetic अगर पूरे वीडियो को समराइज किया जाए तो यूनिवर्स कितना बड़ा है और दूसरी तरफ इनफाइनाइट या अनन्द जी से कहते हैं क्या यूनिवर्स का कोई अंतिया किनारा है हाँ ऑफजर्वेवल यूनिवर्स अर्थ को सेंटर एजूं करते हुए दोनों तरफ 46 बिलियन लाइट येर्स तक ही इसका पहुच है तो वही 46 बिलियन लाइट येर्स दूरी पर ही ऑफजर्वेवल यूनिवर्स का किनारा है और दूसरी तरफ दा होल यूनिवर्स इसका को अफजर्वेवल यूनिवर्स का कोई सेंटर है हाँ जैसे कि पहले वी जिगर किया गया था अफजर्वेवल यूनिवर्स में हमारी धर्ती को सेंटर रजूं किया गया है और दूसरी तरफ दा होल यूनिवर्स में शायद कोई सेंटर नहीं है और ये हमें नहीं भूलना चाह और अपने दोस्तों के शाथ शेयर करना मत भूलना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बिल को अन कर दीजिए क्योंकि मैं ऐसे वीडियोस हर अपते लाता रहता हूं तो मिलता हूँ अपसे अगले वीडियो में और हमेशा की तरह थैंक्स पर वाचिंग